So good day to all guys, इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Windows 11 को आप अपने virtual machine यानी कि VMware या कोई भी वर्चुअल एप्लीकेशन पर इंस्टॉल कर सकते हैं और कंप्लीट फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो गाइज, वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, लाइक करेंगे, शेयर कर देंगे। सबसे पहले यहाँ पर जब भी आप Windows 11 को virtual machine पर इंस्टॉल करना चाहते हो तो आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि दो फाइल की ज़रूरत पड़ेगी। पहला आपको आईएसओ फाइल होना चाहिए Windows 11 का, एंड सेकंड आपको, अ, VMware प्लेयर होना चाहिए या तो वर्चुअल बॉक्स होना चाहिए। तो ये दोनों तीनों ऑप्शन, मतलब अगर फाइल आपके पास अवेलेबल है दोनों तीनों में से, तो आप डेफिनेटली इंस्टॉल कर पाएंगे। तो मैं कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलता हूं आपको और बताता हूं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप Windows 11 को virtual machine पर इंस्टॉल कर सकते हैं, फिजिकल मशीन पर कैसे इंस्टॉल करना है और इनसाइडर प्रोग्राम में क्या बग्स वगैरह थे, वो सारी डिटेल्स मैंने ऑलरेडी बना रखा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देखो, आपको जो एप्लीकेशन की ज़रूरत है VMware प्लेयर। तो मैं यहाँ पर सर्च करूँगा VMware प्लेयर डाउनलोड। ये फ्री है, आप इसका कोई चार्ज नहीं पड़ता है, आप इसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर VMware वर्क स्टेशन आप यूज़ करते हैं तो उसका कहीं ना कहीं पैसा आपको पे करना होता है। तो ये 215 MB का सॉफ्टवेयर है और ये जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट हो जाता है मैं आपको दिखाता हूँ। सेकेंड थिंग, मैंने आईएसओ फाइल डाउनलोड कर रखा है। आईएसओ फाइल हमने अपने कंप्यूटर पर डी ड्राइव में सेव कर रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये। और उसके बाद ये दो फाइलें होंगी और उसको आप इंस्टॉल कर पाओगे। अगर आप VMware के अलावा, मतलब कि VMware वर्क स्टेशन के अलावा कोई और एप्लीकेशन यूज़ करते हो, जैसे virtual machine, sorry virtual machine नहीं बल्कि वर्चुअल बॉक्स एंटर, तो यहाँ पे आप वर्चुअल बॉक्स डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप वर्चुअल बॉक्स पर भी चाहते हो कि इंस्टॉल कैसे करते हैं Windows 11 को, तो कमेंट करके बता देना, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर देखो वर्चुअल बॉक्स ये ऑप्शन दिख रहा है डाउनलोड का, इस पर क्लिक करना है, आपको लिंक अवेलेबल हो जाएगा और जस्ट स्क्रॉल करना, आप यहाँ पे देख सकते हो विंडोज़ होस्ट या मैक ओएस के लिए जैसा भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। विंडोज़ होस्ट के लिए मैं यहाँ पे देखो 103 MB का सॉफ्टवेयर है, ये हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पे VMware हमारा जो प्लेयर है वो इंस्टॉल हो चुका, सॉरी डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसको जा रहा हूँ इंस्टॉल करने। इंस्टॉलेशन बहुत ईजी है, बहुत आसानी से आप कर सकते हो। जैसे कि डबल क्लिक इस पर कर देना है, program is opening now and यहाँ पे देखो इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। सॉरी, हाँ जी, एंड, uh, अभी यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो रहा है।
सो फाइनली हमारा जो इंस्टॉलेशन है, देखो आ, मैं VMware के अलावा जो मेन मशीन यूज़ कर रहा हूँ वो भी Windows 11 ही है। मैंने लास्ट वीडियो बताया फिजिकली कैसे इंस्टॉल करना है, अभी मैं बता रहा हूँ कि आप अपने सिस्टम पर कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अच्छा, कुछ वार्निंग एरर आ रहा है, मैं भी Windows 11 पर इंस्टॉलेशन के समय पूछ रहा है। The installer requires to restart your system, finish installing Microsoft VC redistributable and then rerun the installer. Okay, restart के लिए पूछ रहा है, तो अभी क्या करना है कि प्रोग्राम इतना मुझे सेव करना पड़ेगा, तो मैं अभी यहाँ पे रीस्टार्ट नहीं कर रहा एंड I think फिर इंस्टॉल भी नहीं होगा। तो सबसे पहले इतना प्रोग्राम मैं सेव कर लेता हूँ। इन पर आप देख सकते हो अभी हमने रीबूट किया मशीन को और यहाँ पर VMware Workstation Player जो है ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया है ना। आप मैनुअली अगर आपका नहीं स्टार्ट होता है दोबारा कर लेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है and then finally accept the licence terms condition जो भी है एंड नेक्स्ट करना है एंड देन फाइनली आपका इनहेंस कीबोर्ड माउस का ऑप्शन ज़रूर कर लें ताकि इससे ये रहेगा रिबूट विल बी रिक्वायर्ड। इससे क्या होगा कि आपका जो माउस है और आपका जो कीबोर्ड है वो प्रॉपर तरीके से इंटीग्रेट होकर काम करेगा। ओके, तो मैं यहाँ पे इसको ऐड कर लेता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ and then finally check for update and ये सारी चीज़ें आपको करना है तो करिए, क्योंकि वो अभी इसका कुछ खास वो नहीं है, ज़रूरत है। तो हम इसको क्या करते हैं, टेम्परेरी बेसिस पे इंस्टॉल करते हैं। डेस्कटॉप स्टार्ट मेन्यू ये सब दिया हुआ है, डेस्कटॉप पर चाहिए स्टार्ट मेन्यू में इसका जो आइकन है इंस्टॉल होने के बाद दिखे तो आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे, नेक्स्ट करेंगे फाइनली एंड देन इंस्टॉल कर देंगे और थोड़ा सा आपको यहाँ पे टाइम लगेगा और ये इंस्टॉलेशन डन हो जाएगा। सो फाइनली इंस्टॉल हो गया, रीबूट का ऑप्शन आ रहा है तो रीबूट मैं यहाँ पे कर देता हूँ और रीस्टार्ट होने के बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि कैसे उसके अंदर आईएसओ फाइल को इंटीग्रेट करना है Windows 11 का और स्टेप बाय स्टेप फिर आगे का इंस्टॉलेशन कैसे करना है। अगले स्टेप में आपको क्या करना है, अपना मेन्यू ओपन करना है और VMware Workstation Player जो आपने डाउनलोड किया उसको ओपन करना है। इंस्टॉल करने के बाद लाइसेंस की पूछ रहा है तो आपको लाइसेंस की, की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे और आप इसको as a sixteen player for free non commercial use आप यूज़ कर सकते हो, कॉमर्शियली आप इसको नहीं इस्तेमाल कर सकते। एंड देन फाइनली सीखना है, आप स्टूडेंट हैं तो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ओके, सो फाइनली इस तरीके से आपके सामने एक स्क्रीन आ जाएगा एंड देन आपको यहाँ पे क्या करना है, create a new virtual machine. अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं, स्टेप जैसे मैं फॉलो कर रहा हूं, अगर वो स्टेप फॉलो करते हैं तो बहुत ही अच्छी स्पीड के साथ या इम्प्रूवमेंट के साथ अपने virtual machine को आप अपने कंप्यूटर पर इंस्टॉल कर पाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, दिस पीसी में आ जाता हूँ और डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैं यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्स या मैं डेस्कटॉप पर ही एक फ़ोल्डर create करता हूँ।
चलो मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक फ़ोल्डर create करता हूँ विंडोज़। मैं इसको रीनेम कर लूँ पहले, तो शो मोर में आकर यहाँ पे रीनेम हो जाएगा, रीनेम, एंड मैं यहाँ पे वीएम लिख देता हूँ ओनली और एंटर कर देता हूँ। एक फोल्डर मैंने create कर लिया। And then finally install disk या I will install the operating system later. तो लेटर मैं सेलेक्ट करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ यहाँ पे सेलेक्ट करना है, 10 सेलेक्ट कर लेता हूँ लेटेस्ट, क्योंकि 11 का भी इसमें सपोर्ट नहीं है। तो ऐसा नहीं है सपोर्ट नहीं है, बट कर जाएगा, आपको 10 को ही 11 में कर देना है। एंड देन ब्राउज करना है जिस लोकेशन पर आप इस डेटाबेस को, इसका डेटाबेस रखना चाहते हो। तो मैं वीएम के अंदर रखना चाहता हूँ, वीएम के अंदर मैं स्लैश लगा देता हूँ, backward slash, and then next यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पर आप thirty G B, forty G B जो भी स्पेस देना चाहते हो आप दे दो। तो मैं यहाँ पे, अ, फोर जीरो यानी कि फोर्टी जी, अ, जी बी का स्पेस दे देता हूँ, 400 हो गया, फोर्टी जी बी कर देता हूँ। Store file as a single disk and next करना है। और फाइनली कस्टमाइज हार्डवेयर पे आपको क्लिक करना है। And then two G B RAM है तो इसको फोर जी बी तक कर दो। मेरे में सिक्सटीन जी बी रैम है तो मैं फोर फोर जी बी का दो मशीन प्रॉपर चला सकता हूँ, क्योंकि मेन जो फिजिकल मशीन है उसका हाफ आपको अप्लाई करना होता है। सो फाइनली, अ, इतना स्टेप हो जाने के बाद आपको क्या करना है, सी डी डी वी डी पर जाना है, use I S O image file select करना है एंड देन ब्राउज़ कर लेना है। ब्राउज़ आपने जहाँ कहीं भी इमेज फाइल रखा है वहाँ से आपको उसको सेलेक्ट करना है। तो मैं Windows 11 यहाँ पे रखा हूँ, इसको मैंने ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद आप यहाँ पे क्लोज बटन पे क्लिक कर दो एंड देन फाइनली फिनिश कर दो। फिनिश जैसे ही आप करोगे आपका यहाँ पे पावर ऑन करने के लिए पूछेगा, तो पावर ऑन हो जाएगा। यहाँ पे पावर ऑन करना है आपको एंड देन फाइनली यहाँ पे बोलेगा प्रेस एनी की, तो कोई की आपने प्रेस कर देना है ताकि इंस्टॉलेशन, अ, स्टार्ट हो जाए। आई थिंक कि कोई की प्रेस नहीं हो पाया, सो कोई की यहाँ पे प्रेस कर देना है और जैसे ही कोई की आप प्रेस करोगे आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। एंड देन आपसे, अ, नेक्स्ट के लिए पूछेगा इंस्टॉल नाउ, ये स्टेप आप जानते ही हो। और देखते हैं इसमें क्या नया आपको देखने को मिलता है इंस्टॉलेशन के समय।
इसका रिफ्रेश कुछ इस तरीके से करना होता है। ओके, तो प्रोडक्ट की पूछ रहा है, अगर आपके पास प्रोडक्ट की है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ओल्डर वर्जन की कोई भी प्रोडक्ट की आप इस्तेमाल कर सकते हो। I don't have a product key, अभी मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ। एंड देन फाइनली यहाँ पे आपको एक एडिशन सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे प्रो एन सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देता हूँ। एंड देन आपको टर्म्स कंडीशन एक्सेप्ट करना है एंड देन नेक्स्ट करना है। सो फाइनली यहाँ पे दो ऑप्शन आपके अवेलेबल होता है कि इंस्टॉल विंडोज़ की फाइल अपग्रेड करने के लिए एंड सेकंड जो होता है वो आपका क्लीन इंस्टॉलेशन के लिए। तो मैं यहाँ पे क्लीन इंस्टॉलेशन करने वाला हूँ जो कि सेकंड ऑप्शन है, और यहाँ पर न्यू करके कंप्लीट एक पार्टीशन create कर देते हैं फोर्टी जी बी का। एंड थर्टी नाइन जी बी में इजली आप विंडोज़ का जो 11 पार्ट है, मतलब 11 है, वो उसको इंस्टॉल कर सकते हो। अभी यहाँ पे ये फाइल इंस्टॉलेशन स्टार्ट कर दिया है, तो अप टू ये फाइव टू टेन मिनट का समय लेगा। सो हम यहाँ पे वीडियो को पॉज करते हैं। यहाँ पर रिबूट हो रहा है और कंप्लीट रिबूट हो जाने के बाद आपको जो भी इसकी बेसिक सेटिंग होती है, जैसे कि यूज़र नेम अप्लाई करना, पासवर्ड अप्लाई करना, आप किस तरीके का अपने विंडोज़ का कस्टमाइजेशन चाहते हो, और भाई बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के इसमें ऑप्शन आ सकते हैं क्योंकि Windows 11 है, न्यू है, तो हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या आफ्टर इंस्टॉलेशन कस्टमाइजेशन के लिए ये पूछता है। तो Windows 10 में आप लोगों को एक एक्सपीरियंस देखने को मिला होगा कि कॉर्टाना है, फिर कीबोर्ड लेआउट है and region, country region select करते हो, वो सारी चीज़ें होती हैं। तो इसमें भी सेम वही चीज़ आता है क्योंकि फिजिकल मशीन पे मैंने आपको इंस्टॉलेशन बता दिया है और virtual machine पर भी सिमिलर ही आएगा, कोई भी पॉइंट मिस नहीं होगा, यहाँ पे सारी चीज़ें आती हैं। अच्छा, जो मैंने आप लोगों को एक बग बताया था कि हमारा जो ये सिक्योरिटी प्रोग्राम है ये बार-बार ऑफ हो जा रहा है, तो यहाँ पे देखो बार-बार इसको ऑन करना पड़ता है, जब भी आपका सिस्टम रिबूट होता है तो वो ऑफ हो जाता है। ओके, सो फ़िलहाल यहाँ पर मैंने गेटिंग रेडी का ऑप्शन देखा कि Windows 11 का getting ready, getting ready part start हो चुका है and we have to wait few minutes. Machine again reboot हुआ गेटिंग रेडी के बाद और फिर कुछ सेटअप यहाँ पे चल रहा है। जस्ट अ मोमेंट का ऑप्शन यहाँ पे आया है, आप स्क्रीन देखते रहिएगा क्या क्या ऑप्शन आ रहा है। बिगनर हैं या एक्सपर्ट हैं जो भी हैं, आप यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप इसको सीख सकते हैं। ओके, मैं ऐसा वीडियो शूट करता हूँ जो कि अगर बिल्कुल बिगनर कोई है तो उसको भी प्रॉपर तरीके से लर्न हो जाएगा। सो अगेन आई थिंक कि रीस्टार्ट हुआ है या क्या ऑप्शन आने वाला होगा, जो कस्टमाइजेशन ऑप्शन होता है like user setting, profile setting जो भी होता है। तो फाइनली यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो चुका है और इज़ दिस राइट रीजन, यानी कि अपना कंट्री रीजन सेलेक्ट करने को बोल रहा है। आपका जो भी कंट्री रीजन है उसको सेलेक्ट करेंगे एंड देन यस पे क्लिक करना है। और फाइनली यहाँ पे इंटरनेट वगैरह मैं नहीं कनेक्ट कर रहा एंड लास्ट फिजिकल मशीन का इंस्टॉलेशन जब कर रहा था तो भी आपको बताया था इंटरनेट कनेक्ट नहीं करेंगे।
और नहीं तो आपसे अपडेट वगैरह ये सब में इंस्टॉलेशन टाइम थोड़ा बढ़ सकता है। ओके, जैसे कि विंडोज़ 10 में जब इंटरनेट कनेक्ट करते हो तो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट मांगता है और ये सारी चीज़ें, तो इसमें भी अगर आप ऑफलाइन अकाउंट create करके जाना चाहते हो तो आप इंटरनेट मत कनेक्ट करिएगा। अगर आप चाहते हो कि ऑनलाइन अकाउंट के थ्रू जाना तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। कीबोर्ड लेआउट पूछ रहा है तो मैं यहाँ पे येस कर देता हूँ, यूएस का ही कीबोर्ड चाहिए और एक्स्ट्रा कीबोर्ड लेआउट नहीं चाहिए तो स्किप कर देना है। एंड देन फाइनली आपको यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए पूछ रहा है तो I don't have an internet connection मैं अलाउ कर देता हूँ। कंटिन्यू विथ लिमिटेड सेटअप कर देता हूँ, कॉर्टाना वगैरह का सेटअप नहीं चाहिए। एंड uh, यहाँ पे मैं ऑफलाइन एक अकाउंट uh, create कर देता हूँ, जैसे कि सीखो लाइव करके, एंड नेक्स्ट मैंने कर दिया। पासवर्ड यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ एंड अगेन कंफर्म पासवर्ड मैं कर देता हूँ। एंड यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछ रहा है तो सिक्योरिटी क्वेश्चंस मैं कोई भी यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। फाइनली कुछ इस तरीके से, मुझे भी नहीं पता ये सब चीज़ें क्या हैं, मैं क्या टाइप कर रहा हूँ, क्योंकि बस ये जस्ट फॉर प्रैक्टिकल पर्पज़ आपको दिखा रहा हूँ। आप अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन वो अप्लाई करेंगे जो आपको हमेशा याद रहे, जिसके थ्रू आप अपना अकाउंट का पासवर्ड कभी भी रिकवर कर सकते हैं। Choose privacy setting for your device. Okay, location वगैरह टर्न ऑफ मैं कर देता हूँ, डिवाइस डायग्नोस्टिक ऑफ कर देता हूँ। एंड आप अपने अकॉर्डिंग जो भी सेटिंग यहाँ पर है आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे और एडवर्टाइजिंग आईडी वगैरह जो भी है मैं ऑफ कर देता हूँ। नेक्स्ट करता हूँ एंड देन फाइनली एक्सेप्ट का ऑप्शन आ जाएगा एंड देन एक्सेप्ट आपको करना है और जस्ट अ मोमेंट आपको वेट करना है और यहाँ पे हो जाएगा। अगर आपका ब्लू स्क्रीन या ब्लैक स्क्रीन पर ये सारा काम हो रहा है या आपकी ब्लैक स्क्रीन आ जा रही है इंस्टॉलेशन के समय सब चीज़ें, तो आप अपना विंडोज़ का जो 11 का एडिशन है ना, जैसे प्रो है, प्रो एन है, वर्क स्टेशन है, होम बेसिस है, तो आप एक बार एडिशन सेलेक्ट चेंज कर देना। ओके, जब भी आप चेंज कर दोगे तो आपको कोई इशू नहीं होगा। So this might take a few minutes, तो मे बी ये थोड़ा सा टाइम ले। Personalize keep your PC and sorry on and plugged in. Okay, तो ये sorry please keep your PC turn on ये पूछ रहा है कि ऑफ नहीं होना दे, होने देना, इसको ऑन रखना है। सो फाइनली विंडोज़ टेन का आप यहाँ सॉरी इलेवन का आप देख सकते हो ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। बेसिक सेटिंग्स वगैरह यहाँ पे कुछ आ रही है एंड आगे का जो भी कॉन्सेप्ट है, कैसे इस पे काम करना है, क्या क्या चीज़ें हैं, सब कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा। फ़िलहाल यहाँ पे क्या है कैसे है। एंड अभी आप देखो जो आप इनसाइडर प्रोग्राम यहाँ पे यूज कर रहे हो ना, यहाँ पे देखो रिफ्रेश ऑप्शन डायरेक्टली नहीं आ रहा है, बट जब आप डायरेक्ट यहाँ से लीक वर्जन को इंस्टॉल कर रहे हो ना तो आप यहाँ पे रिफ्रेश एडिशन भी पा जा रहे हो एंड थोड़ा सा डिफरेंट ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। दोनों तरीके के विंडोज़, विंडोज़ 11 का कंप्लीट सीरीज़ यहाँ पे आपको मिलेगा। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करते रहना है एंड जुड़ जाना है चैनल से। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी लाइक करेंगे, कमेंट करके बताएं कि आ, आपका इंस्टॉलेशन हुआ या नहीं, जो कुछ भी है। एंड देन फाइनली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.